तो हेलो दोस्तों, आज आपको बताया जाएगा कि आप एक postman यानी डाकिया कैसे बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको इस वीडियो में जो है पूरी जानकारी दी जाएगी कि आप जो है postman यानी डाकिया कैसे बनोगे, क्या-क्या आपको स्टडी करनी पड़ेगी, यानी क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या-क्या एज चाहिए और कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, इन एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी एक एक करके। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा देखिएगा एक एक पॉइंट करके मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। सबसे पहले जानने से पहले हम जान लेते हैं postman यानी डाकिया क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, postman या दा, या डाकिया भारत सरकार के अधीन भारतीय डाक विभाग में एक सरकारी पद होता है, जिस पर नियुक्त कर्मचारी डाकघर पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भेजे गए पत्र, पार्सल, चिट्ठी, स्पीड पोस्ट आदि का वितरण संबंधित लिखित पते यानी एड्रेस पर करते हैं। यानी आपको ये तो पता चल गया होगा कि क्या कार्य होता है। यहाँ तक ऑफिशियली सभी को पता ही होता है कि जो कोरियर वहाँ पे आते हैं postman उसकी डिलीवरी करते हैं हमारे एड्रेस पर आकर। ओके, ये तो नॉर्मली सी बात ये सभी को पता होगा। अब, अब एक एक करके मैं आपको सारे पॉइंट्स बताता हूँ, यानी क्या योग्यता होनी चाहिए, आप किसको कैसे अप्लाई कर सकते हो, कितनी एज लिमिट चाहिए, सैलरी क्या होती है, सारी जानकारी मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। अब जान लेते हैं postman यानी डाकिया बनने के लिए क्या क्या योग्यता चाहिए। ओके, यानी अब योग्यता की बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, भारतीय डाक विभाग में postman या डाकिया बनने के लिए आवेदन करने हेतु अभ्यर्थी यानी विद्यार्थियों के पास निम्नलिखित योग्यता होनी चाहिए। जैसे देखिए दोस्तों, शैक्षणिक योग्यता की बात करें यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, भारत के किसी मान्यता प्राप्त शिक्षा बोर्ड से बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण हो, यानी आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए किसी भी मतलब जो है मान्यता प्राप्त मान्यता प्राप्त शिक्षा बोर्ड से। ओके, और आवेदन करने वाले राज्य केंद्र शासित प्रदेश की स्थानीय भाषा का विषय दसवीं कक्षा तक पढ़ा हो, उत्तीर्ण किया हो, यानी जहाँ पर भी आप postman बनना चाहते हैं वहाँ की जो स्थानीय भाषा है, यानी वहाँ वहाँ पर जो भाषा यूज़ की जाती है वो आपने दसवीं तक उस भाषा को स्टडी करा हो, और कम कंप्यूटर पर काम करने की जानकारी हो, यानी आपको थोड़ा बहुत कंप्यूटर भी आना चाहिए, कंप्यूटर पर काम करने की आपको नॉलेज भी होनी चाहिए। और देखिए दोस्तों, इसके बाद किसी दुपहिया वाहन का वैध ड्राइविंग लाइसेंस हो, यानी टू व्हीलर का, यानी जैसे कि बाइक का हो गया, साइकिल का, स्कूटी का, इन सभी का आपके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। इसमें डीएल भी कंपलसरी है दोस्तों। यानी देखिए इसमें चार चार जो है क्वालिफिकेशन मांगी गई है, यानी चार योग्यता आपके पास होनी चाहिए, तो आप इसके लिए ये जॉब कर सकते हो। तो आइए अब नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं कि हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि करके मैं आपको सारे टॉपिक की जानकारी दूंगा दोस्तों, वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आयु सीमा की, यानी एज लिमिट, यानी एज लिमिट कितनी होनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अभ्यर्थी की आयु, यानी आप जो भी इसको अप्लाई कर रहे हैं यानी आवेदन करता जो है उसकी आयु जो है सो गाइस एक्चुअली थोड़ी सी यार माइंड इस तरफ आज बहुत टेंशन हो रही है। ओके, जो अभ्यर्थी यानी जो आवेदन करता है उसकी आयु जो अठारह वर्ष से लेकर सत्ताईस वर्ष सत्ताईस वर्ष के बीच होनी चाहिए, यानी आपकी जो उम्र है वो अठारह साल से लेकर सत्ताईस साल तक होनी चाहिए, यानी इसके बीच में हो तो चलेगी, सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अठारह साल से कम नहीं होनी चाहिए। और आरक्षित वर्गों के आवेदकों यानी अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में नियम अनुसार छूट भी दी जाती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप आरक्षित वर्ग वर्ग में आते हो तो आपको कुछ नियम है, कुछ रूल एंड रेगुलेशन है, वो आप गूगल पर सर्च करोगे तो आ जाएगा, उसके अनुसार आपको उसमें छूट भी दी जाती है। आइए अब नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों अब बात कर लेते हैं postman यानी डाकिया कैसे बने। तो देखिए दोस्तों, postman या डाकिया बनने के लिए भारत डाक विभाग का संबंधित सर्कल ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करता है, यानी अब अभ्यर्थी अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन करने के बाद डाक विभाग किसी प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से बारहवीं कक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर बनाई गई मेरिट सूची के आधार पर postman के पद पर नियुक्त करता है। समझ गए आप। इसके बाद जो है postman के पद के लिए संबंधित नियुक्त प्रक्रिया समय समय पर बदलती रहती है, परंतु यदि प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से postman के पद पर नियुक्ति की जाती है तो संबंधित प्रतियोगी परीक्षा में मुख्यतः निम्नलिखित विषयों पर प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे गणित यानी मैथ हो गया, आपका इंग्लिश लैंग्वेज हो गया, hindi लैंग्वेज हो गया, सामान्य ज्ञान हो गया, रीजनिंग हो गया, यानी गणित, अंग्रेजी भाषा, hindi भाषा और सामान्य ज्ञान और रीजनिंग। ओके, आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं अब। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों postman की सैलरी क्या होती है, यानी डाकिया का वेतन क्या होता है। देखिए दोस्तों, भारत डाक विभाग में एक नवीनियुक्त postman को सातवें वेतन आयोग के अनुसार यानी सेवन्थ स्केल सैलरी के अनुसार इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के वेतनाम में नियुक्त किया जाता है, यानी twenty one thousand seven hundred to sixty nine thousand one hundred rupees के वेतमान में नियुक्त किया जाता है। अर्थात शुरुआत में डाकिया का मूल वेतन इक्कीस हज़ार सात सौ यानी ट्वेंटी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपये होता है, जिससे जिस पर महंगाई भत्ते समेत अन्य देय भत्ते भी दिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्टार्टिंग में सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ दी जाती है, जिसमें जो है और भी खर्चे दिए जाते हैं, जैसे कि दोस्तों रहने के लिए या फिर आने जाने का बहुत सारी अलाउंसेंस होती है, सभी जगह अलग अलग नियम अलग अलग रूल्स हैं। ओके, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और हमारे चैनल पर ऐसी ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video.